आज मैं शेयर करने जा रही हूँ तीन नए तरह के अचार की रेसिपी, जिसे आप एक बार बनाकर पूरे साल इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं। इसके साथ ही खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं और बिना ख़राब हुए ये पूरे साल चलते हैं। आप बस एक बार इनको बनाकर रख लीजिए और आपको बार बार अचार बनाने की टेंशन भी नहीं रहेगी, ये पूरे साल आराम से चलेंगे बिना ख़राब हुए। सबसे पहले मैं शेयर करूँगी आपके साथ muli gajar और hari mirch की रेसिपी। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो देखिए अचार बनाने के लिए ना सबसे पहले मैंने सरसों ली है। तो ये जो सरसों है ना ये चार चम्मच के आसपास है। इसके साथ ही इतनी मात्रा में आपको ना सौंफ ले लेनी है, तीन चम्मच ले लेनी है मेथी। तो, तो मेथी की जो मात्रा है वो थोड़ी सी कम रखनी है। इसके साथ ही जो धनिया है वो मैंने चार चम्मच लिया है और थोड़ी सी ना इसमें काली मिर्च डाल लेनी है, इससे जो अचार का टेस्ट है ना बहुत बढ़िया आएगा। इसके बाद ना चलाते हुए इन मसालों को ना भून लेना है। अब देखिए गैस का जो फ्लेम है ना वो आपको मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पे ना इनको बिल्कुल नहीं भूनना। हाई फ्लेम पे अगर आप इनको भूनते हैं तो जो मसाले हैं ना वो जलने लगते हैं। इस तरह से चलाते हुए ना मीडियम फ्लेम पे इन मसालों को इतना भून कर तैयार कर लेना है जिससे कि जो मसाले हैं ना उनकी नमी दूर हो जाए। इस तरह से अगर हल्के से मसालों को भून कर अचार बनाते हैं ना तो जो अचार होता है वो कभी ख़राब नहीं होता, वो काफ़ी लंबे टाइम तक चलता है। इस तरह से ना भून लेने से जो मसालों के अंदर नमी होती है ना वो ख़त्म हो जाती है। तो इसके बाद देखिए मसालों को ठंडा कर लेना है और इनका दरदरा पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। अब देखिए मैंने ये आधा कप तेल लिया है, तो जो तेल है ना तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें डाल लेना है अदरक। तो ये जो अदरक का मैंने एक टुकड़ा लिया है, इसे ना जो अचार खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब आप जितनी भी मात्रा में ना अचार के अंदर हरी मिर्च डालना चाहते हैं आप उस हिसाब से हरी मिर्च ले सकते हैं। इसके साथ ही इसमें हरी मिर्च भी डाल लेनी है। अब देखिए हरी मिर्च को ना थोड़ा सा पका लेना है जिससे कि जो हरी मिर्च है बस हल्के सी सॉफ्ट हो जाए। इसके साथ ही इसमें डाल लेना है स्वाद अनुसार, जितना भी आप नमक खाना पसंद करते हैं उसके अनुसार इसमें नमक डाल सकते हैं। एक चम्मच डाल लेना है धनिया पाउडर, आधी चम्मच डाल लेना है इसमें हल्दी। इसके साथ ही इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च डाल लेनी है, जितना भी लाल मिर्च आप इसमें डालना चाहते हैं। और इसमें खट्टा सा टेस्ट आए उसके लिए ना डाल लेना है इसमें अमचूर पाउडर। तो ये जो अमचूर पाउडर है मैंने एक चम्मच डाला है। सभी को चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर देना है। आप देखिए जब आप इस तरह से मसाले इसमें डालें ना तो जो आपको गैस का फ्लेम है वो एकदम से आपको लो कर देना है। लो फ्लेम पे ही आपको सारे मसाले डालने हैं। हाई फ्लेम पे अगर आप तेल में मसाले डालते हैं ना तो जो मसाले हैं वे जलने लगेंगे और जो अचार का टेस्ट है ना वो कड़वाएगा। तो इसलिए ना गैस का फ्लेम आपको एकदम से लो कर देना है। इसके बाद देखिए मैंने ये डेढ़ गाजर ली है और डेढ़ ही मैंने इसमें मूली ली है। अब देखिए हरी मिर्च, मूली और गाजर को ना मैंने लंबाई में काट कर लिया है, तो आप जिस भी साइज़ में इनको काटना चाहते हैं आप काट सकते हैं। इसके बाद देखिए जो मसाले दरदरे पीस के रखे हुए थे ना वे इसमें मिला लेने हैं। इसके बाद ना सभी को इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देना है। इसे ना आधे मिनट इस तरह से ही चलाते हुए मसालों के साथ ना पका लेना है।
देखिए, इससे ज़्यादा इसको बिल्कुल नहीं पकाना। अगर आप इसको ज़्यादा पकाते हैं ना तो जो मूली है वो पानी छोड़ने लगेगी। तो आपको इस बात का ख़ास ध्यान रखना है, आपको इस टाइम ना सब्जियों को ज़्यादा बिल्कुल नहीं पकाना, सिर्फ आधा मिनट ही मसालों के साथ इसको पकाना है। अब देखिए, muli gajar aur hari mirch का ना झटपट से बनने वाला अचार बनकर तैयार हो चुका है। तो आपने भी कभी अगर इस तरह से अचार नहीं बनाया तो एक बार ज़रूर बनाइए। ये खाने में तो टेस्टी लगता है, इसके साथ ये झटपट से बन भी जाता है। इसके साथ ही इस अचार को ना आपको धूप में सुखाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। बिना धूप में सुखाए हुए भी अगर आप इस तरह से अचार बनाएंगे ना तो जो आपका अचार है ना वो एक महीने तक ना आराम से चल जाएगा और ख़राब ना बिल्कुल भी नहीं होगा। अब देखिए, अगर आप चाहते हैं कि आपका जो ये अचार है ना और भी लंबे टाइम तक चले, तो जिस भी बर्तन में आप अचार रखें ना उस अचार के बर्तन को आपको तेल से पूरा भर कर रखना है। इसके साथ ही आप जो तेल ले रहे हैं वो कच्चा तेल बिल्कुल नहीं लेना है, तेल को ना आपको पका के इसमें डालना है। इस तरह से अगर आप अचार रखेंगे ना तो आपका अचार और भी लंबे टाइम तक चलेगा। इसके साथ ही जब भी आप अचार बनाएं ना तो सिर्फ सरसों के तेल से ही बनाएं। सरसों के तेल से बना अचार टेस्टी तो बनता ही है, साथ ही साथ लंबे टाइम तक भी चलता है और जल्दी से ख़राब नहीं होता।
अब देखिए, दूसरा जो मैं अचार बना रही हूँ वो हरी मिर्च का अचार बना रही हूँ। तो हरी मिर्च ना आप अपने हिसाब से ले सकते हैं।
पहले हरी मिर्च को धोकर अच्छे से साफ़ कर लेना है। अब आपको इस बात का खास ध्यान रखना है, आपकी जो हरी मिर्च है ना वो गीली नहीं होनी चाहिए। आपको मिर्च को ना धोकर अच्छे से पहले सुखा लेना है, उसके बाद इसका अचार बनाना है। अगर आप हरी मिर्च को गीला रखते हैं, हरी मिर्च में थोड़ा सा पानी रह जाता है तो जो अचार है ना वो जल्दी ख़राब हो जाता है। तो आपको ना इस बात का खास ध्यान रखना है। देखिए, आपके पास जो भी हरी मिर्च हो आप उससे ना इस अचार को बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसके साथ ही आप जिस भी मन चाहे साइज़ में इसको काटना चाहते हैं आप काट सकते हैं। अगर आप इसको ऐसे ही बनाना चाहते हैं लंबे साइज़ में तो आप इसको लंबे साइज़ में ही बना सकते हैं इसका अचार, नहीं तो आप इसको छोटे छोटे भी काट कर इसका अचार बनाकर तैयार कर सकते हैं। और देखिए, सबसे पहले ना जो हरी मिर्च का ऊपर का डंठल है उसको काट कर अलग कर लेना है। इसके बाद ना इस तरह से इसमें एक लंबा सा चीरा लगाकर तैयार कर लेना है। अब आपको ध्यान यह रखना है, आपको ना जो चीरा है वो सिर्फ एक साइड में ही लगाना है, आपको चीरे को ना आर पार लगा कर तैयार नहीं करना। इस तरह से आपको इसको काट कर तैयार कर लेना है। इस तरह से ही सारी जो हरी मिर्च है आपको काट लेनी है। अब देखिए, जो मैंने हरी मिर्च ली है ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है, तो आपको भी इस बात का ध्यान रखना है। आप जिस भी हरी मिर्च से ना अचार बनाकर तैयार कर रहे हैं वो ना आपको ज़्यादा तीखी नहीं लेनी। अगर आप मिर्च को ज़्यादा तीखा लेते हैं तो जो अचार है ना बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगा, आप उसको ना आसानी से खा नहीं पाएंगे। इस बात का ना ध्यान रखिए। अब ये देखिए, मैंने जो हरी मिर्च है सारी काट कर तैयार कर ली है, तो आपको भी ना इस तरह से सारी हरी मिर्च में ना चीरा लगा कर तैयार कर लेना है। इसके बाद ना हरी मिर्च को साइड रख देना है और इसके लिए ना एक स्पेशल मसाला बनाकर तैयार कर लेना है, जिससे कि जो अचार है खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो देखिए, इसके लिए मैंने कुछ मसाले लिए हैं। तो मसालों में भी सबसे पहले मैंने लिया है ये जीरा। तो ये जो जीरा है मैंने दो चम्मच लिया है। इसके बाद ये दो चम्मच मैंने ली है मेथी और दो चम्मच लिए है मैंने सौंफ। और ये जो मैंने धनिया लिया है ये मैंने तीन चम्मच लिया है। तो जो धनिया की मात्रा है मैंने थोड़ी ज़्यादा ली है। ऐसे आप ना इसमें जो मसाले हैं थोड़े कम बढ़ते भी कर सकते हैं। जो भी मसाला आप ज़्यादा पसंद करते हैं खाने में उस मसाले को ना आप इसमें ज़्यादा डाल सकते हैं।
इसके बाद ना एक बर्तन में इसको निकाल लेना है और इसको इस तरह से चलाते हुए इसे हल्का सा भून लेना है। वो आपको ना इसको भूनते टाइम गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं इस मसाले को नहीं भूनना। हाई फ्लेम पे अगर आप इसको भूनते हैं तो जो मसाला है वो जलने लगेगा। तो इस तरह से ही धीरे धीरे इसको भून कर अच्छे से तैयार कर लेना है, जिससे कि जो इसका कच्चापन है वो दूर हो जाएगा और जो अचार है ना आपका लंबे टाइम तक चलेगा। अगर आप इस तरह से मसाला भून कर तैयार करते हैं तो अचार ना जल्दी से ख़राब नहीं होता। अब इसके बाद ना इसको एक बर्तन में निकाल लेना है और इसको ना दरदरा ग्राइंड कर लेना है। आप चाहते हैं तो इसका पाउडर भी बना कर तैयार कर सकते हैं, पर अगर आप इस तरह से इसको दरदरा पीस कर तैयार करते हैं तो जो अचार है ना खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। ये देखिए मैंने इसको पीस लिया है, तो आपको भी ना इस तरह से इसको ग्राइंड कर कर तैयार कर लेना है। अब देखिए इसमें ना थोड़ा सा मैं नमक मिला रही हूँ, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिला सकते हैं, तो मैंने ये डेढ़ चम्मच नमक लिया है। इसके बाद ना इसमें डाल लेना है एक चम्मच गर्म मसाला, इन्हें ना अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब देखिए वैसे तो ये हरी मिर्च का अचार है तो इसमें ना मिर्च डालने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, पर अगर आपकी जो मिर्च है वो ज़्यादा स्पाइसी नहीं है और आपको ना जो अचार है थोड़ा सा स्पाइसी बनाना है तो उसके लिए ना आप इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च डाल सकते हैं। अभी देखिए हरी मिर्च में ना इस तरह से इस मसाले को भर लेना है। अब जितने अच्छे से आप इस मसाले को भरेंगे अचार का जो टेस्ट है ना उतना ही अच्छा आएगा। तो देखिए इस मसाले को ना काफ़ी अच्छे से इसमें दबा दबा कर भर लेना है, जिससे कि जो अचार है ना खाने में टेस्टी बनकर तैयार हो। आपने भी कभी अगर इस तरह से अचार नहीं बनाया तो एक बार ना ज़रूर बनाइए। इस तरह से बना अचार खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसके साथ ही अचार जल्दी से ख़राब भी नहीं होता, तो ना आप इस अचार को लंबे टाइम तक ना स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसके साथ ही टेस्टी तो ये लगता ही लगता है। देखिए मैंने सारी मिर्च में ना इस तरह से इस मसाला भर कर तैयार कर लिया है, तो आपको भी ना इस तरह से मसाला भर कर सारी मिर्चों में ना तैयार कर लिया है। देखिए मैंने सभी मिर्च में कितने अच्छे से मसाला भरा है, इतने अच्छे से आप ना इस मसाले को भरेंगे जो अच्छा है ना खाने में उतना ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। अब देखिए जो मसाला है काफ़ी बच गया है तो ना ये वेस्ट नहीं जाएगा, ये आगे अचार में यूज होगा, जिससे ना जो अचार है खाने में और भी टेस्टी बनकर तैयार होगा। अब देखिए इस तरह से ना एक बर्तन ले लेना है और बर्तन में डाल लेना है तेल। तो जब आप इसमें तेल डालें तो आपको बर्तन पहले अच्छे से गर्म कर लेना है, उसके बाद इसमें तेल डालना है। तो ये जो तेल है मैंने तीन बड़े चमचे लिया है, तो अब सारा तेल इसमें एकदम से नहीं डालना, मतलब पहले तीन चमचे ले लेना है और बाकी जो अचार में तेल यूज होगा वो बाद में इसमें डालना है। तो तेल ना अच्छे से पहले गर्म कर लेना है, उसके बाद ना इसमें डाल लेना है दो चुटकी हींग, इससे जो अचार है ना खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो ना ये आप हींग ज़रूर से डालिए। इसके बाद देखिए इसमें डाल लेनी है एक चम्मच हल्दी। अब इनको चलाते हुए हल्का सा भून लेना है, जिससे कि जो बस इनका कच्चापन है वो दूर हो जाए। बस इतना ही इनको भून लेना है, इसको बहुत ज़्यादा भून कर तैयार नहीं करना। अब इसके बाद जो मसाला बचा हुआ था ना वो भी इसमें मिला लेना है और इसको भी ना इसके साथ थोड़ा सा भून लेना है। देखो मसाला ना पहले से भी हल्के से भुना हुआ है तो ना मसाले को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा भूनते हैं, बहुत ज़्यादा अगर आप इसको पकाते हैं तो इसमें ना कड़वापन आने लगेगा, तो ना इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, थोड़ा सा ये भुन जाए, बस इतना ही इसको भून कर तैयार कर लेना है। इसके साथ ही गैस आपको इस टाइम बंद कर देना है। अगर आप गैस ऑन रखते हैं तो जो मसाला है वो जलने लगेगा, जिससे ना जो अचार है वो ख़राब हो जाए। तो गैस ना आपको एकदम से बंद कर देना है।
और इसके बाद ना जो हरी मिर्च में मसाला भरकर तैयार किया हुआ था ना, वो इसमें मिला लेनी है। इसके बाद ना चलाते हुए इस तरह से इस सभी को मिक्स करना है। अब देखिए जो अचार है लगभग बनकर तैयार हो चुका है, पर अगर आप चाहते हैं आपका जो अचार है खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हो तो उसके लिए ना आपको इसमें थोड़े से मसाले ऐड करने हैं, नहीं तो आप इसको ना ऐसे भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब देखिए अचार को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैंने इसमें डाला है दो चम्मच धनिया। इसके साथ ही इसमें डाल लेना है दो चम्मच जीरा पाउडर। और इसके बाद जो अचार है खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी और जो अचार है उसमें खट्टा सा आए, उसके लिए इसमें डाल लेना है अमचूर पाउडर। तो ये जो अमचूर पाउडर है ये भी मैंने इसमें दो चम्मच डाला है। इसके बाद में इसमें थोड़ा सा नमक डाल लेना है। नमक पहले भी डाला हुआ था तो इस बात का आपको खास ध्यान रखना है, तो इस टाइम में इसमें नमक थोड़ा ही डालिए। इसके बाद ना इन सभी को चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर दीजिए, जिससे कि जो मसाले हैं हरी मिर्च पर अच्छे से कोट हो जाए। अब आपके पास अगर इनमें से कोई मसाला नहीं है या फिर आप कोई भी मसाला इनमें से इनमें नहीं डालना चाहते तो ना आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। अगर आप इस तरह से अचार बनाकर तैयार करेंगे तो जो आपका अचार है खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। अब देखिए जो अचार है देखने में कितना बढ़िया लग रहा है, जितना बढ़िया देखने में लग रहा है उससे ज़्यादा टेस्टी खाने में बना है। अब देखिए आप इस अचार को ना जिस भी बर्तन में स्टोर करके रखें ना तो उसमें ना आपको तेल डालकर अचार को रखना है। अगर आप तेल डालकर अचार को रखते हैं तो जो अचार है ना लंबे टाइम तक चलता है। अगर आप इसको ऐसे ही रख देंगे तो जो अचार है ना वो जल्दी ख़राब हो जाएगा।
इसके साथ ही जो आप अचार में तेल डालें ना वो आपको गर्म करके लेना है। गर्म करके आप उसको ना पहले ठंडा कर लीजिए, उसके बाद ना आप उसको अचार में डाल सकते हैं।
तीसरी और आखिरी अचार की जो रेसिपी है वो मोटी हरी मिर्च के अचार की रेसिपी है। इसका भी जो अचार है खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है।
वैसे ये जो हरी मिर्च होती है खाने में ज़्यादा तीखी नहीं होती, इसलिए ना इनका अचार जो होता है खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप कोई सी भी हरी मिर्च का अचार बनाकर तैयार कर सकते हैं जिसका भी आप बनाना चाहते हैं। अब देखिए हरी मिर्च का अचार बनाने से पहले सबसे पहले आपको हरी मिर्च को धोकर अच्छे से साफ़ कर लेना है। अब देखिए अगर आप चाहते हैं आपका जो हरी मिर्च का अचार है लंबे टाइम तक चले तो उसके लिए ना आपको इस बात का खास ध्यान रखना है, मिर्च पे ना पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। अगर मिर्च पे पानी रहेगा तो अचार ना जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए ना हरी मिर्च को ना कपड़े से अच्छे से पोंछ लेना है। अब आप इस अचार को ना मिर्च के डंठल के साथ भी बना सकते हैं, नहीं तो ना अगर आपको पसंद नहीं है तो आप डंठल को निकाल भी सकते हैं। अब देखिए इसके बाद ना चाकू से ना हरी मिर्च में इस तरह से चीरा लगा लेना है। चीरा ना ऊपर से नीचे तक पूरी हरी मिर्च में लगाना है, जिससे ना जब इसमें मसाला भरे ना तो जो मसाला है सारी हरी मिर्च में अच्छे से आ जाए। तो देखिए सारी हरी मिर्च में ना इस तरह से ही चीरा लगाकर तैयार कर लेना है। अब देखिए जो चीरा है ना सिर्फ एक साइड में ही लगाना है, दोनों तरफ से चीरा लगाकर इसको अलग-अलग बिल्कुल नहीं कर देना, एक साइड में चीरा लगाकर इसका ना तैयार कर लेना है। अब देखिए मैंने ना सारी हरी मिर्च में चीरा लगाकर इस तरह से तैयार कर लिया है। तो आपको भी ना इस तरह से सारी हरी मिर्च में चीरा लगाकर अच्छे से तैयार कर लेना है।
अब देखिए ये जो अचार है ना, ये भरवा हरी मिर्च का अचार है। तो इसके लिए ना एक स्पेशल मसाला तैयार कर लेना है जो इसके अंदर भरना है। तो देखिए मसाला बनाने के लिए सबसे पहले एक तरह का एक बर्तन ले लेना है और इसके बाद ना मैंने सौंफ ली है। तो ये जो सौंफ है ना, ये चार से पाँच चम्मच है। तो इस अचार में ना सौंफ की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रखनी है। सौंफ से ना जो अचार है खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। वैसे ना आप इसके अंदर सौंफ की मात्रा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब देखिए इसके बाद ही मैंने तीन चम्मच खड़ा धनिया लिया है। तो सौंफ इसमें ज़्यादा लेनी है, बाकी चीज़ ना इसमें तीन तीन चम्मच डालनी है। अब इसके बाद ही इसमें डाल लेना है मेथी दाना। तो ये जो मेथी दाना है ये भी तीन चम्मच लिया है मैंने।
अब देखिए इस अचार में ना मैंने लाल मिर्च का यूज़ नहीं किया। इसके साथ ही जो हरी मिर्च ली है अचार के लिए वे भी ज़्यादा स्पाइसी नहीं है। तो जो अचार है वो थोड़ा सा खाने में स्पाइसी लगे ना, इसके लिए मैंने एक काली मिर्च ली है। वैसे ना आप इसको हटा भी सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है डालना। इसके बाद देखिए मैंने तीन ही चम्मच ली है ये सरसों, तो ये काली वाली सरसों है। आप ना इसकी जगह पीली वाली सरसों भी ले सकते हैं। अब देखिए ना गैस का फ्लेम लो कर देना है और लो फ्लेम पे ही ना इन मसालों को धीरे से चलाते हुए ना हल्का हल्का सा भून लेना है। इस तरह से अगर हम मसाले भून कर अचार में डालते हैं ना तो जो अचार है आपका कभी ख़राब नहीं होता। इस तरह से हल्का सा भून लेने से जो मसाले होते हैं उनकी नमी दूर हो जाती है। जब हम इनको अचार में डालकर अचार बनाते हैं ना तो जो अचार की सेल्फ लाइफ होती है वो बढ़ जाती है। तो देखिए इसे ना हल्का सा भून लेना है जब तक कि जो इनकी नमी है वो दूर ना हो जाए। इसके साथ ही गैस का फ्लेम आपको लो ही रखना है, लो फ्लेम पे इसको भून कर तैयार कर लेना है। इसके बाद देखिए इसे ना एक प्लेट में निकाल लेना है और इस तरह से ठंडा कर लेना है। और जब ये मसाले ठंडे हो जाए तो इन मसालों को ना मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। अब देखिए आपको ना जो इस मसाले का पाउडर पीसना है वो आपको ना बारीक बिल्कुल नहीं पीसना, आपको ना इसका दरदरा पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। दरदरा जो पाउडर होता है वो ना अचार में खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है।
अब देखिए मैंने एक कटोरी तेल लिया है। तो देखिए तेल को ना अच्छे से गर्म कर लेना है जब तक कि तेल में अच्छे से धुआँ ना निकलने लगे। इस तरह से तेल को अगर गर्म करके अचार में डालते हैं तो जो अचार होता है कभी ख़राब नहीं होता और लंबे टाइम तक चलता है।
तेल को गर्म करने के बाद साइड में ठंडा होने के लिए रख देना है। अब देखिए मैंने मसाले का ना दरदरा पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। तो आपको भी ना इस तरह से इसका पाउडर बनाकर तैयार करना है।
अब देखिए इस मसाले में ना थोड़े से पिसे हुए मसाले और मिला लेने हैं। तो देखिए सबसे पहले ना मैंने नमक डाला है। तो जो नमक है ना आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना भी आप ना नमक खाना पसंद करते हैं आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। इसके बाद ना अचार में थोड़ा सा खट्टापन आए उसके लिए ना एक चम्मच अमचूर पाउडर डाल लेना है। इसके साथ ही एक चम्मच डाल लेना है जीरा पाउडर। अब देखिए अचार में ना अच्छा सा कलर आए तो इसके लिए ना ये आधे चम्मच मैंने हल्दी डाल ली है। अब देखिए आप ना इसमें लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, अगर आप अचार को बहुत ज़्यादा स्पाइसी बनाना चाहते हैं तो आप थोड़ी सी ना इसमें लाल मिर्च डाल सकते हैं। अब देखिए इस मसाले को ना ऐसे ही नहीं मिर्च में भरना, आपको ना पहले इसको थोड़ा सा गीला कर लेना है। अब गीला करने के लिए आपको करना क्या है, अब जो तेल गर्म करके रखा हुआ था ना वो इसमें डाल लेना है। तो ये मैंने चार चम्मच तेल डालना है, बहुत सारा तेल इसमें नहीं डालना, सिर्फ चार चम्मच तेल ही डालना है। अब आधा ना इसमें सिरका डाल लेना है, तो आधा तेल और आधा मैंने इसमें सिरका डाल लिया। अब ये जो सिरका है
आप इसकी जगह ना नींबू भी डाल सकते हैं। सिरका डालने से या फिर नींबू डालने से जो अचार है उसमें ना खट्टापन आएगा और जो अचार है ना लंबे टाइम तक चलेगा। इसके बाद देखिए सभी को ना अच्छे से इस तरह से मिक्स कर देना। अब ये देखिए जो मसाला कितना गीला गीला लग रहा है, तो ऐसा ही जो मसाला है आपको बनाकर तैयार कर लेना है। इस तरह से अगर आप मसाला बनाकर हरी मिर्च में भरते हैं ना तो जो अचार है लंबे टाइम तक तो चलता ही है। इसके साथ ही खाने में भी ये जो अचार है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। अब देखिए मसाला बनकर तैयार हो चुका है। तो अब इसके बाद ना हरी मिर्च में ना मसाला भरकर अच्छे से तैयार कर लेना है। हरी मिर्च को इस तरह से अच्छे से खोलना है और धीरे धीरे इस तरह से ही मसाले को भरते जाना है। मसाला ना काफ़ी अच्छे से मिर्च में भरना है। जितने अच्छे से ना आप मसाला इसके अंदर भरेंगे उतना ही हरी मिर्च का अचार ना खाने में टेस्टी बनकर तैयार होगा। अब देखिए ये सब कितनी आसानी से हो जाता है। तो आप भी ना इस तरह से हरी मिर्च का अचार बनाकर ना तैयार कर सकते हैं। इस तरह से अचार बनाना बहुत ज़्यादा आसान हो और ना फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है। और वीडियो में बताई गई सारी बातों को अगर आप ध्यान रखते हुए अचार बनाएंगे ना तो आपका अचार ना कभी ख़राब नहीं होगा और सालों साल चलेगा। अब देखिए दूसरी हरी मिर्च में मैंने इस तरह से मसाला भर लिया है। तो आपको भी ना इस तरह से सारी हरी मिर्च में अच्छे से मसाला भरते जाना है। मसाला ना काफ़ी अच्छे से भरना है। जितना अच्छे से आप मसाला भरेंगे ना उतना ही अचार ना खाने में टेस्टी बनकर तैयार होगा।
इस तरह की हरी मिर्च से अगर आप अचार बनाते हैं तो अचार ना खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसके साथ ही आप बारीक वाली जो हरी मिर्च होती है ना उससे भी अचार बनाकर तैयार कर सकते हैं। उसमें थोड़ी सी दिक्कत ये आएगी, आप जब उसमें मसाला भरते हैं ना तो जो मसाला है उसमें अच्छे से भरा नहीं जाता।
बाकी बारीक वाली जो हरी मिर्च होती है उसका भी अचार ना खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है।
देखिए आप जिस भी बर्तन में हरी मिर्च के अचार को स्टोर कर कर रखना चाहते हैं उस बर्तन को ना आपको अच्छे से धोकर साफ़ कर लेना है। इसके साथ ही आपको ध्यान ये रखना है, आप जो बर्तन ले रहे हैं वो गीला नहीं होना चाहिए, उसमें कोई पानी वगैरह नहीं होना चाहिए। अगर बर्तन में पानी रहेगा तो जो अचार है वो ख़राब जल्दी हो जाएगा। तो देखिए जिस भी बर्तन में आप अचार को स्टोर करना चाहते हैं वो बर्तन ना आपको अच्छे से धोकर बढ़िया से सुखा लेना है। उसके बाद ही उसमें ना अचार को स्टोर करना है। हरी मिर्च के अचार को ना बर्तन में डाल लेने के बाद आपको उसमें ऊपर से तेल डाल लेना है। अब ये वही तेल है जो गर्म करके रखा हुआ था। पहले ना कि तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है, उसके बाद ठंडा होने के बाद ना अचार में डाल सकते हैं। इस तरह से अगर आप अचार बनाएंगे तो आपका भी अचार ना लंबे टाइम तक चलेगा। अब आपको अगर इसको लंबे टाइम तक के लिए स्टोर करके रखना है तो आपको ना तेल को इससे पूरा भर कर रखना है। अगर आप थोड़ा इसमें तेल रखते हैं ना तो जो अचार है ना जल्दी ख़राब हो जाएगा। अब अगर आप चाहते हैं कि जो आपका अचार है खाने लायक जल्दी हो जाए, जल्दी से गल जाए, तो ना आप बर्तन का ढक्कन लगा कर ना इसको तीन से चार दिन के लिए धूप में भी रख सकते हैं। इसके साथ ही ना इस तरह से बर्तन को उलटते पलटते रहिए जिससे कि जो तेल है सारे बर्तन में अच्छे से फैल जाए और सारी मिर्च में ना अच्छे से तेल लगे। छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखते हुए अगर आप भी अचार बनाएंगे तो आपका भी जो अचार है ना लंबे टाइम तक चलेगा। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और वीडियो अच्छी लगी हो तो जाने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।